नमस्कार बहुत बहुत सौगत है आपका न्यूस जोल इंडिया में मैं हूँ आपके साथ प्रद्यम निश्यर्मा और कहाए कि वे चुनाव में ममता बेनर्जी को हराएंगे वरना राजनीती छोड़ देंगे और वहीं पश्यम बंगाल की मुख्यमंतरी ममता बेनर्जी ने पूरवी मिदानपूर के नंदीग्राम सीट से चुनाव लड़ने का एलान किया नंदीग्राम टी-मसी छोड़कर बीजेपी का दामन थामने वाले कद्दावर नेता सुविंदू उधिकारी का गड़ है सुविंदू को उनकी ही किले में घेरने के साथ ममता के यहां से चुनाव लड़ने से पार्टी का मनुबल और उचा हो जाएगा 2007 में नंदीग्राम से जमीन अधिग्रण के खिलाफ आंदूरन छोड़कर ममता सत्ता की दहलीस तक पहुची थी वहीं कोलकता में रोड़ शो कर रहे सुविंदू उधिकारी ने का है कि वे ममता बिनर जी को 50,000 वोटों से हराएंगे पश्यमंगाल की राजधानी कोलकता में बीजेपी के रोड़ शो पर सोमवार को पत्राफ किया गया इसके बाद वहाँ भारी पुलिस बलकी तैनाती करनी पड़ी टीमसी चोड़कर बीजेपी का दामन थामने वाले सुविंदू उधिकारी ममता के गड़ दक्षन कोलकता में इस रोड़ शो की अगवाई कर रहे थे जबकि बंगाल की मुख्य मंतरी ममता बेनरजी नंदी गराम में सोविंदू उधिकारी के गड़ में रेली कर रही थी बीजेपी ने इस पत्राफ के लिए त्रुनूल कॉंग्रिस को जिम्यदा ठहराया है इस साल का सबसे बड़ा चुनावी रण बनने जा रहा है पश्यम बंगाल को लेकर हर दल तयारी मजटा हुआ है पश्यम बंगाल विधान सबा चुनाव को लेकर सोंबार को समाजवादी पार्टी ने भी अपने पत्थे कोल दिये है सबा ने भारती उंता पार्टी को हराने के लिए ममताव एनर्जी को समर्थन देने का एलान कर दिया है समझवादी पार्टी के प्रमुक अखलेश यादव ने कहाए कि हम पश्चिम बंगाल विदानसभा चुनावों में ममताव एनर्जी का समर्थन करेंगे उन्होंने काए कि बिजेपी नफरत फिलाकर बंगाल में विदानसभा चुनाव जीतना चाहती है 2017 में भी बिजेपी ने उत्रप्रदेश में नफरत का प्रचार करके जीत हासिल कीती लेकिन अब ऐसा पश्चिम बंगाल में हम नहीं होने देंगे और ममताव एनर्जी काम खुले तोर पर समर्थन करेंगे लेकिन सबसे बड़ी बात यहाँ पर ये आ जाती है कि जिस तरीके से समर्थन देने की बात कर रही है क्योंकि किसी नहीं सोचा था कि ममताव एनर्जी को अपना अस्तित्व बचाने के लिए इस तरीके की जद्धो जहद करनी पड़ जाएगी लेकिन ऐसे मैं समाजवादी पार्टी अगले श्यादव समर्थन में उतर आ है सुवेंदी उदिकारी नहसाफ तोर पर इस बात कर दिकर कर दिया है कि अगर वो ममताव एनर्जी को उनके गड़ में नहीं हरा पाते है तो वो राजनीती छोड़ देंगे और पचास हजार वोट से उनको हराएंगे फिलाल इस खास पेशकर्ष में सिर्फ इतना ही बने रहे है न्यूजवल इंडिया के साथ नमस्कार